आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी मैट्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायलोजी डाउट्स का सफाया बस अपने क्वेशन की फोटो कीचो उसे क्रॉप करो और तुरंत वेडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाउ जो मैगनेटिक फोस लगाएगा magnetic field moving electron के उपर उसके बराबर होना चाहिए magnetic force तो जो centrifugal force होगा वो क्या होगा अगर electron है उसका mass let's suppose m है और उसकी velocity है v और वो r radius की radius में motion कर रहा है तो centrifugal force होगा m into v square by r is equal to magnetic force का होगा electron v velocity से move कर रहा है और magnetic field b present है तो b into v into charge electron का charge let's say q है q तो यहां से v से एक v cancel तो हमार पास v by r की value हम बोलते हैं हमार पास आएगी b into q by m v by r क्या होता है v by r होता है omega v by r is omega और omega को हमें cyclotron frequency बोची है तो omega को frequency की term में हम लिख सकते हैं omega is equal to 2 pi into f इसकी value नहीं रखते हैं तो हमार पास आएगी 2 pi into frequency f की value है b into q by m तो हमें जो वेरिबल्स है यानि जो magnetic field है charge है और mass है इनकी values electron के लिए पता है electron के लिए mass होता है 9.1 into 10 to power minus 31 kg और charge होता है q equals to 1.6 into 10 to power minus 16 kg B की value magnetic field की value में गिवन है होया 1 tesla तो इनकी value यहां पे रखते हैं तो हमार पास frequency की value आएगी f equals to b यानि 1 into charge यानि 1.6 into 10 to power minus 16 upon 2 pi to mass की value है 9.1 into 10 to power minus 31 इसको solve करते हैं तो हमार पास frequency की value आती है 28 times GHz और 28 GHz आरी है हमार पास frequency की value जो हम से cyclotron frequency पूछी है उसकी हमारा answer है 28 GHz क्लासिक्स से 12 से लेके need IIT जेही means और advance के लेवल तता स्मिलियन से जादा स्टुडेंट्स कभर हो सा आज ही डाउनलूट के ले डाउटने टाप या whatsapp कीजिए अपने डाउट आउट आच चारसो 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 पर